हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप लोग। यहाँ पर फाइनली कक्षा दसवीं वालों के लिए सामाजिक विज्ञान का, जी हाँ, भूगोल का चैप्टर फर्स्ट लेके आ चुके हैं आपके लिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आ चुके हैं भूगोल का। यहाँ पर चैप्टर फिनिश यहाँ पर हम करने वाले बच्चों। इस चैप्टर में से आपके चार नंबर के क्वेश्चन आएंगे बच्चों, टोटल चार नंबर के आएंगे। उसमें से दो दो नंबर के दो क्वेश्चन आएंगे, यानी कि दो प्रश्न आपको इस पार्ट से देखने को मिलेंगे, दो दो नंबर के, ठीक है। तो सारे इंपॉर्टेंट लेके आ चुका हूं, जो बताऊंगा इसके अलावा एक भी कोई याद करने की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। 2023 का बोर्ड हमारा लक्ष्य रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। ये जो प्रश्न बता रहा हूँ आपकी अर्धवार्षिक में भी काम आने वाले हैं और प्री बोर्ड में भी काम आने वाले हैं। ऐसा कोई नहीं कि ये 2023 में ही आएंगे, आपकी बाकी एग्जाम में भी ये बहुत हेल्पफुल होने वाले बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर लक्ष्य आपका 90% होना चाहिए, तब जाके पढ़ने में भी मज़ा आएगा, ठीक है। शुरू करने से पहले बता देता हूँ कि टेलीग्राम ग्रुप में ज़रूर जुड़ना है, क्योंकि इन सब का पीडीएफ मैं वहीं पर डाल रहा हूँ, ठीक है। पिछले वीडियो में साइंस के दो चैप्टर हमने कवर किए थे, ठीक है, तो उनका पीडीएफ भी मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दिया। study with uday अपने टेलीग्राम ग्रुप का नाम है, इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। और जिन बच्चों ने विज्ञान के दोनों चैप्टर नहीं पढ़े वो जाओ और पढ़ लो, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, क्योंकि विज्ञान के दो चैप्टर हमने कवर कर लिए हैं। उन दो चैप्टर में से जो क्वेश्चन बताए वहीं से क्वेश्चन आएंगे, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा, ठीक है। तो चैप्टर फर्स्ट है हमारा संसाधन और विकास। ये भूगोल के दो चैप्टर हम इसमें पहले कवर करेंगे, उसके बाद फिर आगे के करेंगे, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर संसाधन किसे कहते हैं? देखो संसाधन क्या होता है, हमारे पर्यावरण में उपलब्ध वे सभी वस्तुएं जो हमारे लिए उपयोगी है, ठीक है, आगे समझ में, वो संसाधन कहलाते हैं। जैसे आपकी हवा हो गई, हवा उपयोगी है, पानी भी उपयोगी है और मिट्टी भी आपकी उपयोगी है, ठीक है। उसी प्रकार वो पूछ सकता है क्वेश्चन में संसाधन के प्रकार, तो प्रकार में आपको दो प्रकार ऐड कर देने हैं, प्राकृतिक हो जाएंगे और भौतिक। देखो प्राकृतिक वो होते हैं जो प्रकृति से हमें मिलते हैं, ठीक है, जैसे हवा पानी ये क्या कहाँ से मिलते हैं, प्रकृति से मिलते हैं। और भौतिक जिन्हें हम खुद पैदा करते हैं, ठीक है, तो वो होते हैं भौतिक संसाधन, ठीक है। जैसे आपका ये पेन हो गया, किसने बनाया, हमने बनाया अपने उपयोग के लिए, तो ये संसाधन ही है। आपकी बाइक, कार वगैरह वगैरह सब भौतिक में आ जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, नवीनीकरण संसाधन क्या है, ठीक है, तो इसको हम पढ़ेंगे। तो वे संसाधन जो प्रगति में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, जो कभी समाप्त नहीं होंगे, उन्हें नवीनीकरण संसाधन कहते हैं बच्चों, ठीक है। जो कभी समाप्त नहीं होते हैं वो संसाधन कौन से होते हैं, नवीनीकरण संसाधन होते हैं। इसके एग्जाम्पल से हम समझ लेते हैं बच्चों।
एग्जाम्पल जैसे आपका हवा हो गया, सौर ऊर्जा हो गया, जल हो गया आदि, ये कभी समाप्त नहीं होंगे, जब तक धरती है तब तक ये जीवित रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, अनवीनीकरण संसाधन क्या है वो आपको देखना है, ठीक है। तो अनवीनीकरण संसाधन क्या है, वे संसाधन जो लंबे समय तक उपयोग के बाद समाप्त हो जाएंगे, जिन्हें फिर से उत्पन्न नहीं किया जा सकता, वे अनवीनीकरण संसाधन कहते हैं, ठीक है। जैसे आपका जीवाश्म ईंधन हो गया, धातु हो गया, ठीक है, ये चीज़ें आपकी अनवीनीकरण संसाधन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भू संरक्षण के उपाय आपको बताने हैं। भू संरक्षण का मतलब समझते हो बच्चों, मिट्टी की कटाव जो होती है उनकी बात कर रहा हूँ यहाँ पर। तो भू संरक्षण के लिए क्या करना पड़ेगा, वृक्षारोपण हमें करना पड़ेगा, ठीक है, वृक्षारोपण किया जाना चाहिए और वृक्षों की कटाई पर रोक लगाना चाहिए। दो, दो आपको याद होने चाहिए क्योंकि दो नंबर के क्वेश्चन आएंगे, दो आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट, जलोढ़ मिट्टी की तीन विशेषता आपको बतानी है। अभी क्वेश्चन पूछा गया था, शायद त्रैमासिक में पूछा गया था। तो जलोढ़ मिट्टी की क्या क्या विशेषता होती है, देखो जलोढ़ मृदा अधिक उपजाऊ होती है, ठीक है। जलोढ़ मृदा में पोटाश, फास्फोरस और चूना पाया जाता है। यह कृषि के लिए बहुत उपयोगी है। तीन पॉइंट याद रखना है ताकि एक पॉइंट अगर एग्जाम में याद नहीं आए तो दो तो आप लिख पाओ कम से कम, ठीक है। दो नंबर का आएगा, दो पॉइंट तो लिखना अनिवार्य है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number six. Question number six है काली मिट्टी की तीन विशेषताएं, ठीक है। मैं तीन क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आप अगर तीन याद करोगे तब जाके आपको दो याद वहां पर लिखने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो यह मिट्टी कपास की फसल के लिए बहुत ही उपयोगी है, का, ये काली मिट्टी आपकी, ठीक है। अब देखो इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम, कार्बोनेट, पोटास और चूना पाया जाता है, ठीक है। इसकी अधिक समय तक नमी को धारण करने की क्षमता होती है, ठीक है। इसमें क्या होता है बच्चों, जब पानी गिरता है या पानी हम डालते हैं काली मिट्टी में तो इसमें नमी ज़्यादा रहती है, ठीक है। हाँ, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जैव और अजैव संसाधन क्या होते हैं? तो यहाँ पर हो जाता है जैव संसाधन। इन संसाधनों की प्राप्ति जैवमंडल से होती है और इनमें जीवन व्याप्त है, ठीक है। उदाहरण से आप अच्छे से समझ जाओगे, जैसे मनुष्य जैवमंडल में आता है, वनस्पति जगत जैवमंडल में आता है, प्राणी जगत जैवमंडल में आता है। जहां पर क्या होता है बच्चों, जीवन निर्मित हो, ठीक है, जैवमंडल में क्या होता है, जीवन व्याप्त होना चाहिए, ठीक है, जहां पर जीवन होता है, ठीक है। और अजैव में क्या होता है, जहां पर जीवन नहीं होता है, यानी कि इसमें कौन सी चीज़ें आती है, निर्जीव चीज़ें आती है। तो वे सारे संसाधन जो निर्जीव वस्तुओं से बने हैं अजैव संसाधन कहलाते हैं, ठीक है। जो निर्जीव से बने होते हैं वो अजैव में आ जाएंगे, ठीक है। अजैव, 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 जिसमें जैव नहीं वो अजय, अजय, ठीक है। ये यहाँ पर वर्ड से पता चल रहा है, तो हो जाएगी धातुएं और चट्टानें आदि, बहुत सारे हो जाएंगे इसमें तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ आपका, संभावी संसाधन किसे कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। देखो, ऐसे संसाधन जो भविष्य की दृष्टि से अधिक उपयोगी है, ठीक है, चाहे वर्तमान में इनका उपयोग कम हो रहा हो, उन्हें संभावी संसाधन कहते हैं। जैसे अभी हो जाएगा आपका सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, देखो इनका उपयोग बहुत कम हो रहा अभी, लेकिन आने वाले समय में भविष्य में इनके कारण ही सारी चीज़ें संभव है। संभावित संसाधन उसी को हम बोलेंगे, ठीक है। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आता है very very most important five star वाला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, ठीक है। बांगर तथा खादर भूमि या फिर मृदा में अंतर आपको बताना है, ठीक है, चाहे मृदा हो या फिर भूमि हो, कंफ्यूज नहीं होना, दोनों एक ही है, ठीक है। तो बांगर का पहले देख लेते हैं। ये उत्तरी मैदान की उच्च भूमि है, इसमें जल तल की गहराई क्या होती, अधिक होती, ठीक है। और इसका देख लेते हैं दो पॉइंट, ये उत्तरी मैदानों की निचली भूमि है, ठीक है, इसमें भूमिगत जल स्तर ऊंचा होता है, इस चीज का आपको ध्यान लगाना है। देखो खादर, खादर यानी कि चादर, चादर ऐसा कुछ दिख रहा है आपको, खादर चादर, ठीक है। तो चादर कहाँ बिछाते हैं, नीचे बिछाते हैं, कहाँ बिछाते हैं, नीचे। तो ये उत्तरी मैदानों की क्या है, निचली भूमि। ये एक हिंट बता रहा हूँ, सिर्फ याद करने का तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। इसमें भूमिगत जल स्तर ऊंचा रहता है, यानी कि हम बैठते कहाँ हैं, उसके ऊपर ही तो बैठते हैं, तो इसमें भूमिगत जल स्तर ऊंचा रहता है, ठीक है। ये जल स्तर मतलब हम, ठीक है, चादर मतलब खादर, इसमें ऊपर हम बैठते हैं, यानी कि जल स्तर क्या होता है, ऊंचा होता है। ये ट्रिक है याद करने की, ठीक है, आप अच्छे से पढ़ लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर दस, मृदा अपरदन के दो उपाय आपको बताने हैं, ठीक है, ताकि मिट्टी आपकी बनी रहे। तो वृक्षारोपण आपको करना चाहिए, वृक्षों की कटाई पर रोक लगाना चाहिए, पशुचारण को रोकना पड़ेगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आता है आपका ग्यारह, बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। देखो वनों का संरक्षण क्यों आवश्यक है, ठीक है। अब वन हम क्यों नहीं हमें काटने चाहिए बच्चों, देखो वनों का संरक्षण बहुत अधिक आवश्यक है, क्योंकि वन हमारे लिए क्या करते हैं, बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। अब महत्वपूर्ण कैसे है, क्योंकि उनसे हमें बहुत सारे लाभ होते हैं, जैसे हमें लकड़ी मिलती है, शहद मिलता है, गोंद मिलता है, जड़ी बूटियाँ आदि हमें प्राप्त होती है। इसीलिए हम वन का संरक्षण हमें करना बहुत ही अनिवार्य हो गया बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है और लास्ट क्वेश्चन आता है इस चैप्टर का, मानव जीवन में मृदा का मृदा का महत्व आपको बताना है, ठीक है, कि मिट्टी हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है, तो इसका बताना है। ये सारे क्वेश्चन आप मन से भी लिख सकते हो, जो जो आपको आ रहा है कोई दिक्कत नहीं होगी। तो मानव जीवन में मृदा का विशेष महत्व है। संपूर्ण मानव जीवन मृदा पर निर्भर करता है। संपूर्ण प्राणी जगत का भोजन जो है प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से मृदा से प्राप्त होता है। इस प्रकार मृदा हमारे जीवन का आधार है, ठीक है। दो नंबर का में आएगा तो इतना सा आपको ऐड कर देना है। अगर और भी लिखना चाहते हो तो आपकी मर्जी, आप वो ऐड कर सकते हो। यानी कि मृदा में बहुत सारे घर अभी मृदा से ही बने हुए, मिट्टी के बने हुए, ठीक है।
कृषि सारी मृदा मिट्टी पर आधारित है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें आप ऐड कर सकते हो अपने मन से, ठीक है। जो क्वेश्चन मैंने बताया ना, बारह क्वेश्चन में से एक भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना है, सारे क्वेश्चन पढ़ लेने। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, चैप्टर फर्स्ट में से आपका क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है बच्चों, ठीक है। तो मिलते हैं सेकंड चैप्टर में, भूगोल के सेकंड चैप्टर में। अभी के लिए आप इनकी तैयारी करो बच्चों, इनका पीडीएफ में टेलीग्राम ग्रुप में सेंड करने वाला हूँ, ठीक है बच्चों। थैंक यू बच्चों।